छोटू की माँ है जो कि लगातार पिछले 11-12 दिनों से, क्योंकि प- पाँच तारीख की घटना है, ये रो रही हैं, रो रो कर इनका बुरा हाल है। जाहिर सी बात है कि किसी भी माँ का जवान बेटा अगर उसके आंखों के सामने नहीं रहे तो उस पर क्या बीत।
बेहोशी की सुई काहे दिला रहे, तुमको क्या हुआ है? बोला हमको chandan और विकास दोनों मिलकर बांस और तार से मारे। गोदी में हम लिए ऐसे ही पूछ ही रहे थे, उस बाद वही पलंग ही पर दम तोड़ दिया। उसके बाद सोचे कि ले जाते हैं डॉक्टर के पास, तो पीएमसीएच ले गए। ले गए तो टेम्पू पर ही लिए हुए थे। डॉक्टर बाहर आए, बोले कि भर्ती कराने को, बोले कि आपका बच्चा है ही नहीं तो कैसे भर्ती कराए। लेकर
लोगों का कहना था कि दोनों मिल रहे थे, मिलते हुए पकड़े गए थे तो पीटा गया था। अब यहाँ पे मैं क्लियर करना चाहूँगी, ऐसी कोई बात नहीं थी। आरती के घर पे ले जाकर उसको इस प्रकार से मारा जाता है कि उसके बॉडी में ऊपर से लेकर नीचे तक एक भी खरोंच नहीं आता है और उसके अंदर इतनी चोट आ जाती है कि मात्र एक दिन बाद उसकी मौत हो जाती है।
दिन पहले यहाँ आई है तो हम बोले कि फिर तुम काहे आई, फिर तुम नहीं आओ यहाँ पर ही। तो बोले नहीं हम शादी करेंगे छोटू से, हम प्यार करते हैं। बोले कि हम संतुष्ट नहीं हैं दो लोगों को।
आप क्या चाहते हैं?
हम चाहते हैं कि आरती को भी आजीवन कारावास दिया जाए। मेन तो आरती लड़की ही है और chandan kumar को भी अथी फांसी की सजा दिया। और सरकार से हम ये भी मांगते हैं कि मेरा कमाने वाला बच्चा तो चला गया, हमें घर द्वार भी नहीं, हम किसके सहारे जिएंगे बताइए।
इनका घर जो है ना बहुत ही छोटा है और इस छोटे से घर में ये लोग पूरा फैमिली कम से कम पाँच सात लोग इस छोटे से घर में कैसे रह रहे हैं। सबसे पहले जब हम यहाँ पे आए तो हमें ये चीज़ सोचकर आश्चर्य लगा कि इस छोटे से घर में कैसे ये लोग रह रहे हैं। जानकारी हमें ये मिली है कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट अभी तक इन लोगों को नहीं दिया गया है, बताया नहीं गया कि आखिर छोटू की मौत के पीछे का कारण क्या है। नमस्कार, आप देख रहे हैं live long news, मैं हूं आपके साथ खुशबू राय। अभी एक आरती छोटू का न्यूज़ शांत नहीं हुआ था हमारे बिहार में कि फिर से बिहार के पटना ज़िले के kankarbag में एक और घटना घटित होती है। कोइंसिडेंसली यहाँ पे भी लड़के का नाम छोटू और लड़की का नाम आरती होता है। सबसे पहले हम चर्चा करेंगे कि आखिर हमारे बिहार में खासकर Prem prasang को लेकर लगातार इतनी हत्याएं क्यों हो रही हैं, क्योंकि देखा जाए तो आए दिन हर महीने आपको किसी न किसी न्यूज़ के माध्यम से, किसी न किसी प्लेटफॉर्म के माध्यम से सुनने को मिलेगा कि Prem prasang में गई लड़के की जान, एक और सवाल उठता है यहाँ पे कि हर बार Prem prasang में लड़के की ही जान क्यों जाती है, उस पर भी हम आएंगे। पहले हमारे साथ बैठी हुई हैं छोटू की माँ है, जो कि लगातार पिछले 11-12 दिनों से, क्योंकि प- पाँच तारीख की घटना है, ये रो रही हैं। रो रो कर इनका बुरा हाल है। जाहिर सी बात है कि किसी भी माँ का जवान बेटा अगर उसके आंखों के सामने नहीं रहे तो उस पर क्या बीत सकता है, ये हर माँ समझ सकती है। हालांकि बच्चे नहीं समझ पाए, लेकिन दुनिया की हर माँ समझ सकती है। आंटी आप मत रोइए, तबीयत खराब हो जाएगा। लेकिन कहीं ना कहीं इसके जिम्मेवार कौन है, दोषी कौन है, क्यों हमारे समाज में ये घटना आए दिन घटती ही रहती है, कम होने के बजाय बढ़ती है। जब आरती छोटू की घटना अररिया में घटित हुई थी तो लोगों को लगा था कि इससे बहुत सारे लड़कों को सीख मिलेगा और लड़के सजग हो जाएंगे इस मामले में, लेकिन हमें लगता है कि वो प्रभाव उतना ज़्यादा प्रभावित नहीं कर पाया लोगों को जितना कि होना चाहिए था। अच्छा आंटी, बस एक म- पहले आप रोना बंद करिए प्लीज़, रो मत रोइए। अ, एक चीज़ हम जानना चाहेंगे आपसे कि अ, पाँच तारीख को जब छोटू आया था, छोटू की डेथ तो पाँच को हुई थी, चार तारीख को जब छोटू आया था, आप मिले थे, क्या स्थिति था, कैसा था वो?
छोटू घर से दस बजे शनिवार को निकला था। दस बजे निकला तो दो बज गया था। तो हम बोले बड़ा वाला बेटा को कि फ़ोन लगाओ छोटू को, तो छोट फ़ोन लगाया तो उसका मोबाइल बंद था। थोड़ा हमको उतना देर बाहर नहीं रहता था, थोड़ा हमको दिक्कत लगने लगा, क्या बात है अभी तक आया नहीं, सोच ही रहे थे। उसके बाद चार बजे वो आ गया घर। तब आने के बाद सीधा रूम में ही चल गया, रूम में चल गया। उसके बाद पूरा कपड़ा खोल के और पलंग पर सो गया। बोला मम्मी थोड़ा हमको दर्द है पीठ में, हमको तेल लगा दो ना। तो पूछे काहे तेल लगा दे, काहे दर्द है? तो बहुत थोड़ा सा पीठ में दर्द है, हमको तेल लगा दो। तेल लगाए, तेल लगाने बीस मिनट तक हम तेल लगाए होंगे। तेल लगाने के बाद वो सो गया। बोला कि हमको सोने दो, आराम करने दो। खाया हुआ नहीं, खाना नहीं खाया था। सात बजा तो फिर हम बोले खा लो, खाना खा लो, सुबह से तुम खाना नहीं खाया है। तो बोले कि नहीं हमको आराम करने दो। फिर भी हम दस बजे, नौ दस बजे बोले कि कम से कम खिचड़ी खा लो, शनिवार था, खिचड़ी बनाए थे। बहुत जिद किए तो दो चम्मच खिचड़ी खाया, बोला हमको आराम करने दो। आराम किया। सुबह हुआ पाँच बजा तो लैट्रिन गया, बाथरूम गया, हम देखे हैं जाते हुए लैट्रिन बाथरूम गया, आके यहाँ पर ही नीचे सो गया। कभी नीचे सोता नहीं था पक्का पे। हम पलंग पर से उठ गए, बोले कि तुम नीचे काहे सो रहे हो? तो हाथ पकड़ के उसको उठने में थोड़ा तकलीफ होने लगा, तो हाथ पकड़ के उठान उठाए पूरा। जब उठाने लगे तो पूरा उसका देह हाथ ठंडा, हमको एकदम बर्फ जैसा लग रहा था। उस पर हम सुला दिए। तो हम बड़ा वाला बेटा को आकर बोले, रूम में उठाए कि चलो देखो ना उसका देह हाथ का है तो ठंडा लग रहा है।
तो चलो थोड़ा सा देख लो क्या बात है, काहे ऐसे कर रहा है, कुछ खाया भी नहीं है कल रात से। तो गया उठाने के लिए तो बोला, भैया हमको नींद के सुई और बेहोशी की सुई दिला दो। पूछा, ऐसे काहे बोल रहे हो, नींद और बेहोशी की सुई काहे दिला दें? थोड़ा बेचैनी होने लगा उसको तो बोला कि नींद और बेहोशी की सुई काहे दिला दे, तुमको क्या हुआ है? बोला, हमको chandan और विकास दोनों मिलकर बाँस और तार से मारे। गोदी में हम लिए ऐसे ही पूछ ही रहे थे, उस बाद वही पलंग ही पर दम तोड़ दिया। उसके बाद हम लोग के सोचे कि ले जाते हैं डॉक्टर के पास तो पीएमसीएच ले गए। ले गए तो टेंपू पर ही लिए हुए थे, डॉक्टर बाहर आए, बोले कि भर्ती कराने को लेके आपका बच्चा है ही नहीं तो कैसे भर्ती करा तो लेकर चले।
तो आप देख सकते हैं, शायद आप इनके दर्द को समझ भी सकते हैं, क्योंकि हमें नहीं लगता है जिस हिसाब से इनका दर्द दिख रहा है कि आप नहीं समझ पा रहे होंगे। जितनी तकलीफ़ इन्हें हो रही होगी, एक बार उस तकलीफ़ को समझने का कोशिश कीजिएगा। इसलिए मैं बार बार इस चीज़ को रिपीट कर रही हूँ, क्योंकि आए दिन हमारे समाज में ये घटनाएँ घटित होती रहती है और वो कम नहीं रही है, दिन प्रतिदिन बढ़ रही है। सिंपल सा लॉजिक है, हमने सारी चीज़ों को जानने और समझने का कोशिश किया। बहुत सारी अफवाहें चल रही थी मार्केट में, लोगों का कहना था कि दोनों मिल रहे थे, मिलते हुए पकड़े गए थे तो पीटा गया था। अब यहाँ पे मैं क्लियर करना चाहूँगी, ऐसी कोई बात नहीं थी। आ, ये लड़का छोटू जो है घर पे रहता है, उसको उसका दोस्त विकास, जो कि अभी हालांकि गिरफ्तार हो चुका है, विकास के द्वारा डीजे चलाता था, डीजे चलाता था आंटी आपका बेटा डीजे चलाने का काम करता है छोटू, और विकास जो कि उसका मित्र होता है, फ्रेंड होता है, वो उसको डीजे के नाम पे यहाँ से ले जाता है कि चलो हमारे साथ, हम कहीं पे साटा है, बयाना मतलब एडवांस मिलने वाला है।
जी डीजे चलाते
उसको ले जाया जाता है और उसको कहाँ लेके जाया जाता है, आरती के घर पे। आरती के घर पे ले जाकर उसको इस प्रकार से मारा जाता है कि उसके बॉडी में ऊपर से लेकर नीचे तक एक भी खरोंच नहीं आता है और उसके अंदर इतनी चोट आ जाती है कि मात्र एक दिन बाद उसकी मौत हो जाती है। ऐसा मैं इसलिए दावे के साथ कह रही हूँ कि जिस कपड़े में छोटू घर से निकलता है उस कपड़े में कहीं से भी कोई भी एक दाग नज़र नहीं आता है, ना ही गंदगी का, ना ही डंडे का। इनफैक्ट उसके शरीर पर, क्योंकि जैसा कि उन्होंने बताया कि रात में हमने अपने बच्चे को तेल लगाया तो उसके शरीर पर भी अगर मारा जाता उस प्रकार से तो निशान होते, जो कि निशान इन लोगों को कहीं नहीं मिला। उसका चप्पल से लेकर कहीं भी कोई धूल मिट्टी नहीं लगा हुआ था। वो कपड़े भी यहाँ पे मौजूद है, जिसको हम आपको फुटेज के तौर पे दिखाएंगे। उसके साथ साथ पूरी घटना को हमने समझने की कोशिश की। दो साल से छोटू और आरती की Prem prasang चल रही थी। दो साल में एक साल पहले एक और घटना हुई थी जिसमें छोटू को आरती के भाई के द्वारा मारा गया था। मारा गया था उस समय दोनों आपस में बात करना बंद कर दिए थे, लेकिन पिछले छः महीने से दोनों की बात करने बात जो थी, बातचीत फिर से शुरू हो गई थी। जब बातचीत शुरू हो गई थी आंटी दोनों की, तो उसके बाद आरती यहाँ आई थी या फिर आपसे कोई बातचीत होती रहती थी?
हाँ, दो दिन पहले यहाँ आई है तो हम बोले कि फिर तुम काहे आई?
फिर तुम नहीं आओ यहाँ पर ही। तो बोले नहीं हम शादी करेंगे छोटू से, हम प्यार करते हैं। बोले कि तुम प्यार वार नहीं करती हो, हम तुम तुम्हारा शादी नहीं हम करेंगे। कि एक बार हम लोग को ये झूठ बोल दी थी थाना में कि छेड़ छेड़छाड़ किया गया था, तो हम लोग को डर लगता था कि कहीं फिर फंसा न दे। तो बोला नहीं नहीं ऐसा कोई बात नहीं होगा, हमको मंदिर से शादी कर दी। तो हम बोले कि जी नहीं, हमको कुछ डर हो गया। हम बोले जी नहीं, हम अगर करनी ही है तो प्यार कर भी करती हो तो हम कोर्ट से शादी करेंगे। तो कोर्ट से जब शादी का बात हम उठाए तो बोले कि आधार कार्ड लाओ, तो थोड़ा आधार कार्ड ले देने में वो थोड़ा हिचकिचा गई, फिर भी हमने प्रेस डाले तो आधार कार्ड दी। बोली कि आधार कार्ड तो हम दे दिए हैं, मगर सात दिसंबर को जिस छोटू का बर्थडे है, लड़की बोली उसी दिन मेरा कोर्ट मैरिज कर दीजिएगा, शादी बर्थडे के साथ साथ मैरिज डे भी मनेगा। हम बोले ठीक है।
तो बात यहाँ तक पहुँच चुकी थी कि छोटू और आरती आपस में शादी करने का प्लान भी कर लिए थे। सात दिसंबर कोई दूर नहीं है, पाँच नवंबर की घटना है और सात दिसंबर में फासला सिर्फ एक महीने का रह जाता है। चार तारीख से पहले, दो दिन पहले, पाँच तारीख से दो दिन पहले छोट आरती यहाँ आती है, बातचीत भी करती है। उस दरमियान वो कहती है कि हमें छोटू से शादी करना है और कोर्ट मैरिज करना है। उस बिहाफ पे आप समझ सकते हैं कि अगर किसी को पता चले, अगर कोई पेरेंट्स या कोई भाई को पता चले कि हमारी बहन किसी लड़के से प्यार करती है और वो उससे शादी कर, करना चाहती है, इस बात की भनक अगर उसे लग जाए तो वो क्या करेगा। साफ तौर पे कहीं ना कहीं इस Prem prasang में भी वैसा ही कुछ दिखता नजर आ रहा है। हालांकि मैं बात करूंगी दो अपराधी, जिसे आरती का भाई और छोटू का मित्र विकास, दोनों की गिरफ्तारी हो गई है। लेकिन अगर हम अपने नज़रिए से इस चीज़ को जहां तक हमने समझने की कोशिश की है, कहीं ना कहीं इसमें आरती भी है।
दोषी।
आरती का बयान लेने के बाद उसे छोड़ दिया गया है। अब आप सोच रहे होंगे कि हमने ऐसा क्यों कहा कि हमें आरती भी लग रही है।
दोषी।
ऐसा हमने इसलिए किया कि जिस हिसाब से छोटू के साथ मारपीट हुई थी, अगर उस घर में मारपीट हुई थी तो कहीं ना कहीं उसे इस बात की भनक होगी कि छोटू के साथ मारपीट हुई थी। अगर इस बात की जानकारी आरती ने इस घर वालों को दे दी होती किसी भी तरीके से, तो शायद इनके परिवार वाले उसका ट्रीटमेंट करवा चुके होते या फिर कुछ ना कुछ तो किए होते, शायद कुछ ना कुछ किए होते जिससे उसकी मौत नहीं होती। और सबसे बड़ी बात, एक चीज़ और हमें पता चली है कि आरती का भाई बॉक्सिंग करता है, बॉक्सर है, और आरती खुद एक प्लेयर है, फुटबॉल खेलती है। तो जब उसे इस बात की जानकारी थी तो उसने बताना जरूरी क्यों नहीं समझा। और एक चीज़ इसमें हमें हमें पता चला कि जब छोटू वहाँ से यहाँ आता है, ये लोग फ़ोन करते हैं आरती को, तो आरती का फ़ोन स्विच ऑफ है। अब चीज़ों को समझने, अगर कड़ी आप जोड़िएगा ना शुरू से लेकर अंत तक, कड़ी कड़ी दर कड़ी जोड़िएगा तो आपको साफ तौर पे पता चलेगा कि पहले छोटू को ले जाकर मारा गया और उस तरीके से मारा गया कि पता ना चले कि उसको चोट आई है। दूसरी बात, लड़की का फ़ोन स्विच ऑफ करवा दिया जाता है ताकि आपस में कोई कन्वर्सेशन ना हो, ताकि अगर कल को छोटू के साथ कुछ हो तो उसमें लड़की ना फंसे। और होता वही है जो प्री प्लान्ड होता है। जैसा मैंने समझने का कोशिश किया, बाकी आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में आप कह सकते हैं। अब सवाल उठता है कि जब छोटू की हत्या हो चुकी है तो इन्हें क्या चाहिए, प्रशासन से, बिहार सरकार से क्या मांग है? अभी संतुष्ट हैं, दो लोगों की गिरफ्तारी हो गई है, क्या आप उससे संतुष्ट हैं?
नहीं, हम संतुष्ट नहीं हैं दो लोगों का।
आप क्या चाहती हैं?
हम चाहते हैं कि आरती को भी आजीवन कारावास दिया जाए। मेन तो आरती लड़की ही है और chandan kumar को भी अथी फांसी की सज़ा दिया जाए। और सरकार से हम ये भी मांगते हैं कि मेरा कमाने वाला बच्चा तो चला गया, हमें घर द्वार भी नहीं, हम किसके सहारे जिएंगे बताइए।
शांत हो जाइए, शांत हो जाइए। ये मौसी हैं, और क्या कहेंगे आप?
मैं ये सरकार से, बिहार सरकार से मांग करती हूँ कि chandan kumar को फांसी से नीचे कोई सज़ा नहीं दिया जाए और आरती और विकास को जीवन कारावास का सज़ा दिया जाए। और मैं, मेरी बहन है जो आर्थिक स्थिति इनकी बहुत ख़राब है, क्योंकि कमाने वाला बच्चा और हस्बैंड तो पहले ही चले गए, इनकी सहायता किया जाए।
बिल्कुल बिल्कुल। आ, इनका बिल्कुल कहना कहीं ना कहीं जायज़ है, क्योंकि पहले से ही छोटू के पिताजी आज से दो, दो साल पहले गुजर चुके थे और उसके जैसे दो साल में इतना बड़ा हादसा होना जो कि अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और जैसा कि इन्होंने बताया, छोटू जो है डीजे चलाने का काम करता था, तो कहीं ना कहीं इनकम का एक, एक जरिया भी था छोटू, जिसके वजह से इनका परिवार चल पा रहा था। हालांकि इनके कुछ बच्चे और हैं, लेकिन बाकी बच्चे छोटे हैं, एकमात्र बच्चे बड़े हैं जिनकी शादी हो चुकी है, ये उनकी वाइफ हैं। अ, इनको दिखा देंगे तो मतलब इनका परिवार जो है, एक सबसे बड़ी चीज़ हम दिखाना चाहेंगे एक बार आपको इनका घर दिखा दीजिएगा। अ, सर आप, इनका घर जो है ना बहुत ही छोटा है और इस छोटे से घर में ये लोग पूरा फैमिली कम से कम पाँच सात लोग इस छोटे से घर में कैसे रह रहे हैं। सबसे पहले जब हम यहाँ पे आए तो हमें ये चीज़ सोच कर आश्चर्य लगा कि इस छोटे से घर में कैसे ये लोग रह रहे हैं। जब हमने जानने की कोशिश की तो ये भी जानकारी मिली कि इनके पास अपना कोई घर नहीं है और अभी ये यहाँ पे पिछले दस से बारह सालों से इस घर में रेंट पे रह रहे हैं। आप समझने का कोशिश कीजिएगा कि कहीं ना कहीं आर्थिक स्थिति इनकी इतनी दयनीय है कि ना ही तो ये घर खरीद पा रहे हैं, ना ही अपना घर बना पा रहे हैं और मजबूर हैं इतने बड़े फैमिली एक छोटे से घर में रहने के लिए। तो सिंपल सी बात है, और ऊपर से इतना बड़ा हादसा हो जाना उस बेटे के साथ जो बेटा कमाई का एकमात्र जरिया था वर्तमान में इनके घर का। तो कहीं ना कहीं सरकार से हमारा भी आग्रह होगा कि इसको नज़रअंदाज ना करें, हल्के में ना ले और इनके घर वालों को जो कुछ पॉसिबिलिटीज़ हो उन्हें इनका मदद किया जाए। और दूसरी बात, जिस हिसाब से इनका कहना है कि आरती भी है तो सज़ा कहीं ना कहीं आरती को भी होना चाहिए, क्योंकि बयान लेकर आरती को छोड़ दिया गया है।
दोषी।
आगे हमारी कोशिश होगी पुलिस प्रशासन से भी बात करने के लिए इस मामले को लेकर। और एक बड़ी एक और बड़ी चीज़ जो कि हम आपको मेंशन करना चाहेंगे, हमने जानकारी हमें ये मिली है कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट अभी तक इन लोगों को नहीं दिया गया है, बताया नहीं गया कि आखिर छोटू की मौत के पीछे का कारण क्या है। सबसे बड़ी बात कि जहां तक हमारी जानकारी कहती है, पोस्टमार्टम रिपोर्ट के लिए 24 घंटे काफ़ी होते हैं और फॉरेंसिक रिपोर्ट के लिए तीन घंटे तीन दिन काफ़ी होते हैं। जबकि ये घटना पटना की है, पटना से ही फॉरेंसिक रिपोर्ट बनकर पूरे ज़िले में डिस्ट्रीब्यूट होता है और पटना की घटना है। और दूसरी बात, यहाँ 10 से 12 दिन होने 12 दिन होने वाले हैं और अब तक ना ही फॉरेंसिक रिपोर्ट आया है और ना ही पोस्टमार्टम रिपोर्ट आया है, जो दर्शाता है कि पुलिस प्रशासन और यहाँ की व्यवस्था कहीं ना कहीं कोताही बरत रही है, कहीं ना कहीं लापरवाही कर रही है इस मामले में, जो कि नहीं करना चाहिए था। तो हमारा बिहार सरकार और बिहार प्रशासन से फिर से रिक्वेस्ट होगा कि इस मामले को अच्छे से जांच परख के जो भी दोषी हो उसे कड़ी से कड़ी सजा हो, ताकि आगे से ऐसे काम करने वाले लोग सचेत रहे, डरे, उनके अंदर एक डर होना चाहिए कि अगर हम इस तरह की हरकत करते हैं तो हमारे साथ इस तरह का सजा होगा, तभी जाके शायद शायद कुछ हद तक कमेगा। अदरवाइज अगर जो अपराधी हैं बाहर घूमते रहेंगे तो इस तरीके की घटना बिहार में लगातार घटते रहेगी और दिन प्रतिदिन बढ़ती जाएगी, जो कि नहीं होना चाहिए। बाकी रिपोर्ट के लिए देखते रहिए Live Long News. अभी के लिए नमस्कार, धन्यवाद।